तो अगर आपने भी नया iPhone Buy किया है तो अब आपको तलाश होगी एक बढ़िया चार्जर की, क्योंकि एप्पल बॉक्स में तो चार्जर देता नहीं है। और अगर आप अपने iPhone को अगर किसी भी एरे गहरे अडेप्टर से चार्ज करेंगे तो इससे आपकी iPhone की बैटरी हेल्थ पे बहुत गलत असर पड़ेगा। तो इसलिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके iPhone के लिए एक बेस्ट अडेप्टर जो कि आपके iPhone को फास्ट चार्ज भी करेगा और आपके iPhone के बैटरी लाइफ को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। तो वीडियो पूरा देखना और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियोज लेके आता रहता हूँ। तो आपने अगर कोई सा भी iPhone लिया हो, चाहे वो iPhone 16 हो, iPhone 15, iPhone 14, iPhone 13 या iPhone 12 हो, मैं जो चार्जर बताऊंगा वो इन सभी तरह के आईफोन्स को फास्ट चार्ज भी करेगा और ये आपके बैटरी को नुकसान भी नहीं होने देगा। अब आप में से बहुत सारे लोग ऐसा कमेंट कर रहे थे कि मेरे पास रियलमी का चार्जर है, क्या मैं उससे अपना iPhone चार्ज कर सकता हूँ, या मेरे पास वन प्लस का चार्जर है, क्या मैं उससे अपना iPhone चार्ज कर सकता हूँ। तो इन सब बातों पर भी हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। तो अभी के टाइम में ज्यादातर जो आईफोन्स आ रहे हैं उनमें आमतौर पर ट्वेंटी वाट का चार्जिंग सपोर्ट है, मतलब कि ज्यादातर आईफोन्स बीस वाट के वायर्ड चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। अभी जो iPhone 16 सीरीज आया है उसमें आपको 30 वाट का सपोर्ट मिलेगा। तो सबसे पहले तो बात करते हैं उन लोगों की जो लोग सस्ते में कोई अडेप्टर लेना चाहते हैं। तो देखो, वैसे तो आपको iPhone का ओरिजिनल अडेप्टर ही बाय करना चाहिए। क्यों बाय करना चाहिए ये अभी मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन अगर किसी वजह से आप ओरिजिनल अडेप्टर बाय नहीं कर पाते या आपको लगता है कि मुझे सस्ता अडेप्टर ही बाय करना है, तो भी आपको at least MFi certified adapter buy करनी चाहिए। एमएफआई का मतलब होता है मेड फॉर iPhone, यानी कि वो चार्जर जिन्हें iPhone की चार्जिंग के लिए सर्टिफिकेशन मिला है, वैसा चार्जर आप बाय कर सकते हैं। तो अगर आपका बजट ज्यादा टाइट है तो उसके लिए आप ये वाला चार्जर ले सकते हैं। वैसे इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसका यहाँ पे कोई नाम मेंशन नहीं है, बस यहाँ पे 20 वाट चार्जर लिखा हुआ है, एमएफआई सर्टिफाइड, मतलब कि ये iPhone के साथ कंपेटेबल है और रेटिंग भी इसकी काफी अच्छी है 4.6 और 11,000 से ऊपर लोगों ने इसका रिव्यू भी दिया है। आप चाहे तो इसे iPhone 15 के लिए भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि कोई सा भी iPhone आप लेंगे उसके साथ केबल तो आती ही है, तो आप अपने फोन के साथ आए हुए केबल को अटैच करके इससे iPhone 15 को भी चार्ज कर सकते हैं। अब अगर आपका बजट थोड़ा सा और ज्यादा है और लगभग आप हजार रुपए तक खर्च कर सकते हैं, तो आप सैमसंग का ये 25 वाट वाला एडाप्टर भी ले सकते हैं, जो कि लगभग हजार रुपए के आसपास आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये चार्जर मैं वैसे लोगों के लिए रिकमेंड करता हूँ जो लोग ऑलरेडी सैमसंग का फोन यूज करते हैं और साथ में आईफोन्स भी रखते हैं, तो वो लोग ये चार्जर ले सकते हैं। 25 वाट का चार्जर है और ये आपके किसी भी iPhone को बढ़िया से चार्ज करेगा और साथ में आपके घर में कोई एंड्रॉयड फोन है तो उसे भी ये चार्ज करेगा। अब ये जो भी चार्जर मैंने बताए वो तो सेकेंडरी ऑप्शन थे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपने इतना महंगा iPhone लिया तो, तो आपको एक एप्पल का ओरिजिनल 20 वाट वाला एडाप्टर जरूर बाय करना चाहिए, जो कि मैं खुद भी यूज करता हूं। और आईफोन्स वायर्ड चार्जिंग में जितनी वाटेज सपोर्ट करते हैं और उनको जितनी चार्जिंग की जरूरत है उसके लिए ये 20 वाट का एडाप्टर इनफ है। मैं iPhone 13 को भी अपने इस 20 वाट के एडाप्टर से ही चार्ज करता था और अपने iPhone 15 को भी इसी 20 वाट के एडाप्टर से चार्ज करता हूँ।
वैसे आजकल के जितने भी नए आईफोन्स आ रहे हैं, जैसे कि iPhone 12, 13, 14 या iPhone 15, वो सभी 20 वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। तो ऐसे में इन सारे ही नए आईफोन्स मॉडल के लिए ये चार्जर बेस्ट रहेगा। और आपके पास iPhone 12 से लेके iPhone 16 तक का कोई भी मॉडल है तो लगभग एक घंटे या एक घंटे दस मिनट के आसपास ये आपके फोन को फुल चार्ज कर देगा।
और इसका रिस्पॉन्स इतना बढ़िया है कि मैंने iPhone 13 को एक साल यूज किया था तब जाके उसकी दो परसेंट बैटरी हेल्थ डाउन हुई थी। और iPhone 15 को भी मैं आठ महीनों से यूज कर रहा हूँ, उसके बावजूद भी इसकी बैटरी हेल्थ अभी भी हंड्रेड परसेंट है और मैं इसी चार्जर का हमेशा यूज करता हूँ। और इसी चार्जर से मैं अपना सैमसंग एस ट्वेंटी वन एफ भी चार्ज करता हूँ और ये फोन भी इस चार्जर से बढ़िया चार्ज हो जाता है। और मैंने जब इस चार्जर को बाय किया था तो इसकी प्राइस थी अठारह सौ रुपए, लेकिन अभी ये डिस्काउंट पे मिल रहा है। ये अभी आपको अमेजन के ऊपर मात्र पंद्रह सौ रुपए में मिल जाएगा। इसका भी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से क्लिक करके आप इसकी करेंट प्राइसिंग देख पाएंगे या इसे खरीद पाएंगे। तो मेरी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन ये है कि आपने चालीस पचास हजार रुपए खर्च करके नया iphone ले लिया तो हजार पंद्रह सौ के लिए अपने iphone की बैटरी हेल्थ को क्यों रिस्क पे डालना, क्योंकि आप कोई भी लोकल चार्जर यूज करेंगे तो ऑन पेपर तो उसके स्पेक्स लिखे हुए हैं कि ये ऐसा आउटपुट देता है, या लोगों के रेटिंग से या रिव्यू देख के भी आप जज कर सकते हैं कि हाँ ये आपके फोन को ठीक से चार्ज करेगा। लेकिन ये जो एप्पल का ओरिजिनल एडाप्टर है ये स्पेशली आईफोन्स के लिए ही डिजाइन किया गया है और जो कंपनी आपका iphone बनाती है वही कंपनी आपका चार्जर भी बनाती है, तो उसको अच्छे से पता है कि इस चार्जर को कैसे ट्यून करना है ताकि ये आपके iphone को फास्ट चार्ज भी करे और आपके बैटरी को नुकसान भी नहीं पहुंचाए। तो ये जो भी चार्जर्स मैंने बताए वो तब आपको बाय करने हैं जब आपका बजट एकदम टाइट हो और आप उससे ज्यादा पैसा खर्च कर ही नहीं सकते, तभी आप वो सब चार्जर बाय करें। वैसे आजकल जो आईफोन्स आ रहे हैं जैसे कि iPhone 15 या iPhone 16, तो उसमें टाइप सी पोर्ट आ रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों का सवाल ये है कि क्या हमारे घर में जो ओल्ड टाइप सी चार्जर है उससे हम अपने फोन को चार्ज कर सकते हैं? तो बिल्कुल चार्ज कर सकते हैं, आपका फोन चार्ज हो जाएगा किसी भी अडाप्टर से। लेकिन बात वहीं पे आती है कि जो भी अडाप्टर आप उसके साथ में यूज कर रहे हैं वो कितना वोल्ट आउटपुट दे रहा है, कितना एम्पियर आउटपुट दे रहा है। हालांकि आपके iphone को जितनी एम्पियर और जितने वोल्ट की जरूरत होगी वो उतना ही लेगा, लेकिन फिर भी उसका जो चार्जिंग सर्किट है उस पर एक्स्ट्रा लोड पड़ेगा। तो बेहतर यही होगा कि आप अपने iphone के लिए अलग से ये 20 वाट वाला अडाप्टर यूज करें, या अगर आपके घर में सैमसंग का ये 25 वाला अडाप्टर पड़ा हुआ है पहले से तो इसे भी आप यूज कर सकते हैं। जितने भी चार्जर मैंने आपको बताए हैं उन सबका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करके आप उनकी करंट प्राइसिंग देख सकते हैं और अपने बजट के अकॉर्डिंग इसे खरीद भी सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।